Hello friends, welcome back to Aarti Amit Jaiswal blog. तो फ्रेंड्स, क्या आप भी एड़ी के दर्द से बहुत ज़्यादा परेशान हैं? क्या आपके जोड़ों में भी बहुत ज़्यादा दर्द होता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है? तो फ्रेंड्स, हम लेडीज़ जो होते हैं वो किचन में काफ़ी देर तक खड़े रहते हैं और कर काफ़ी सारे काम रहते हैं हमारे जो हम किचन में करते हैं, उसके कारण हमें खड़ा होना पड़ता है। जैसे बर्तन साफ़ करना, बर्तन को जग, उनकी जगह पर जमाना, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, और किचन में खाना बनाना और भी काफ़ी सारे काम रहते हैं। बच्चों का लंच तैयार करना, चाय बनाना, नाश्ता बनाना, इसके कारण हमारी जो एड़ी होती है उस पर काफ़ी सारा वज़न लगता है और उसके कारण हमारी एड़ी में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। इन दिनों, इससे कुछ दिनों पहले मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी एड़ी के दर्द के मारे। इसी के कारण मैंने आज का वीडियो बनाना सम ठीक समझा और मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ में ये वीडियो शेयर करूँ, क्योंकि जो उपाय मैंने अपने अपने लिए फ़ॉलो किए उनसे मुझे काफ़ी ज़्यादा आराम मिला। तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ, हो सकता है किसी फ्रेंड के ये वीडियो काम आ सके। तो फ्रेंड्स, एड़ी का दर्द जब होता है ना, तो जिसके होता है उसको ही पता है कि कितना ख़तरनाक दर्द होता है, बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला मैं एक्सरसाइज करती हूँ। तो ये आप वीडियो में देख रहे हैं, इस तरह से एक बॉल को रखकर इस तरह से पाँच मिनट के लिए इस तरह से रखे रहें, एड़ी को इस तरह से ज़मीन पर टिकाए रहें। जब आप सोकर उठें तभी ये एक्सरसाइज करना है, क्योंकि उस समय क्या होता है, जो हमारी मांसपेशियाँ हैं ना, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहती हैं, तो उस समय ये आप उपाय करें। दूसरा उपाय है फ्रेंड, हमें गुनगुने पानी में अपने पैर की सिकाई करना है और ऐसा हमें दो बार करना है, जब हम सोते हैं रात में तब और जब हम सुबह उठते हैं तब। एक्सरसाइज करने के बाद या नहाते समय भी आप इसको कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, तीसरा उपाय हमारा मदार के पत्तों को लेकर है। आप ये उपाय इतना असरदार उपाय है, इससे आपको तुरंत ही एड़ी के दर्द से छुटकारा मिल सकता है। और अगर इसे आप रेगुलर करेंगे तो आपको इतना फ़ायदेमंद रहेगा कि आप जो होम्योपैथिक और एलोपैथिक दवाओं से भी आपको इतना फ़ायदा नहीं मिला होगा जितना फ़ायदा आपको इससे मिलेगा। और ये उपाय आप किसी भी दर्द के लिए कर सकते हैं। कभी आपके जो पैर में दर्द हो रहा है या हाथ की मांसपेशियों में दर्द हो रहा है तो उससे भी आप कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने मदार का पौधा के पत्ते ले लिए हैं। इसको आग का पौधा भी बोलते हैं, इसको अकाऊ का भी पौधा बोलते हैं। और इसे लेकर आप, ये थोड़ा जहरीला होता है, इसलिए थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा जहरीला होता है, इसलिए सावधानी से इसका उपयोग करें। बच्चे हैं अगर घर में छोटे तो उनसे दूर रखें, इसको अच्छी तरह से वॉश कर लें और जो हमारा रोटी बनाने वाला तवा होता है उसको उल्टा करके गैस के ऊपर रख दें, गैस को स्लो कर दें उसके ऊपर इसको अच्छी तरह से धोकर इसको पलट के, जैसे कि जो चिकना पत्ता रहता है उसकी उसकी साइड से हमें तवे के ऊपर डालना है, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। और उसके ऊपर आप किसी भी तरह का कोई भी तेल डाल सकते हैं, या तो अरंडी का तेल डाल सकते हैं, या फिर बादाम का तेल, या फिर आप सरसों का तेल, या मूंगफली का तेल, या तिल का तेल। तो मैंने यहाँ सरसों का तेल डाला है और उसके ऊपर अच्छी तरह से उसको लगा दें पत्ते के ऊपर, उसके ऊपर हल्दी डाल दें। और ये उपाय बहुत ज़्यादा असरदार रहता है। मैंने इसको करके मेरे एड़ी के दर्द से इतनी जल्दी छुटकारा पा लिया। बहुत ज़्यादा पेन होता था, मैं समझ नहीं पाती थी कि क्यों इतना पेन हो रहा है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये उपाय थोड़ा सा कठिन लगता है तो इन, इस, इनके जो पत्ते होते हैं इनको सुखाकर और इनका एक बारीक सा पाउडर बना लें मिक्सर में पीसकर, और उसको भी आप हल्दी में सरसों के तेल में गरम करके लगा सकते हैं, लेप बनाकर, वो भी बहुत असरदार रहता है। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप वीडियो में मेरा पैर कितना स्वेल हो रहा है, कितनी स्वेलिंग आ रही है, और एड़ी की साइड तो कितना भयंकर स्वेलिंग आ रही है। बहुत ज़्यादा पेन था मेरे पैर में और मैंने ये उपाय करके बहुत जल्दी दर्द से छुटकारा पा लिया। तो मुझे लगा क्यों ना मैं ये वीडियो सबके आप सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करूँ, क्योंकि जो हम खुद से उपाय करके देखते हैं उससे हमें फ़ायदा मिलता है ना, तो उसको शेयर करने में अच्छा भी लगता है। और मुझे ऐसा ही लगता है कि मैं वही वीडियो अपनी चैनल पर शेयर करूँ जो दूसरों के काम भी आ सके और मैंने खुद ने भी उन्हें आज़माए हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से गरम गरम ही हमें अपने पैर पे इसको लगाना है। जिस जगह आपके दर्द है उस जगह, ज़रूरी नहीं है कि पैर में ही लगाना है, किसी भी जगह आपके दर्द है, जोड़ों के किसी भी मसल्स में या कहीं पे भी। और इस तरह से हमें पट्टी बांध लेनी है। पट्टी नहीं हो तो कोई भी कपड़ा वगैरह, नैपकिन वगैरह आप बांध लें, पर याद रखें कि गरम गरम ही लगाना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, पर गर्माई होनी चाहिए। उसके बाद हमें सॉक्स पहनना है। सॉक्स मैंने इसलिए पहन लिया है कि हम जब सोते हैं तो बेडशीट वगैरह हमारी गंदी ना हो, और इसे सोते समय ही करना है। रात को इसलिए करना है क्योंकि करीबन सात से आठ घंटे तक हमें इसका सेक मिल जाता है। सो फ्रेंड्स, मेरा चौथा उपाय है हल्दी पाउडर और मेथी दाना के लेकर। तो हल्दी पाउडर को एक चम्मच छोटी वाली एक चम्मच, चाय पत्ती वाली छोटी एक चम्मच लेना है। और अगर आपके पास मेथी दाना पाउडर है तो उसको भी आपको छोटी वाली एक चम्मच पाउडर लेना है। और अगर आपके पास मेथी दाना पाउडर नहीं है तो एक छोटी चम्मच मेथी दाने को रात भर गला दें एक कप पानी में, और उस पानी में आप हल्दी पाउडर को डालकर उबाल लें। और उबालने के बाद, अच्छी तरह से उबालने के बाद गुनगुना पानी हमको छान कर ड्रिंक बनाकर चाय की तरह हमें पीना है। ये खाली पेट पीना है और हमें इसे केवल सात दिन तक पीना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं पीना है।
सात दिन तक इसको हमें पीने से ही हमें इसका असर देखने लगेगा। इससे ज़्यादा पीने पर ये हमें गर्मी करने लगेगा। तो इसलिए फ्रेंड्स हमें केवल इसको सात दिन तक ही पीना है। अब फ्रेंड्स हमारा होता है पांचवा और आखिरी उपाय। तो फ्रेंड्स ये ग्लोई का जो जूस है उससे जुड़ा है ये उपाय। तो ग्लोई का जूस आप सभी को अच्छी तरह से बनाना आता है और आप चाहें तो ग्लो, ग्लोई की जो लकड़ियाँ होती हैं उसका भी जूस बना सकते हैं और या फिर हम उसके पत्तों का जूस बनाकर पी सकते हैं। और इसको भी हमें केवल सात दिन तक ही पीना है। ये सारे उपाय ऐसे हैं, इनसे अभी आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा, जो भी होगा फ़ायदा होगा। बस हमें इनको पी, बनाते समय, यूज करते समय कुछ सावधानियों का ध्यान रखना है, इससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा।